नमस्कार दोस्तों, Atal Anusandhan Academy यूट्यूब चैनल से मैं अवनीश शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से संपूर्ण भारत में असिस्टेंट प्रोफेसर पद की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी को लेकर के मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। ये खुशखबरी राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा है। जी हाँ दोस्तों, आज राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आज के दिनांक में दो ग्यारह दो हज़ार बीस को असिस्टेंट प्रोफेसर पद के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आयोग द्वारा कॉलेज शिक्षा विभाग के लिए राजस्थान शिक्षा सेवा नियम उन्नीस सौ छियानवे के अंतर्गत सहायक आचार्य के निम्नलिखित पदों पर भर्ती हेतु ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। पद स्थायी है। विभाग से प्राप्त कुल रिक्त पदों की संख्या में कमी व वृद्धि की जा सकती है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम इस विज्ञापन के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर आपका ध्यान आकर्षण कराना चाहेंगे ताकि आपके आवेदन में किसी प्रकार की कोई त्रुटि न हो, आपके चयन में किसी प्रकार की कोई बाधा उत्पन्न न हो। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदु हैं। तो पहला महत्वपूर्ण बिंदु यही है कि किस सब्जेक्ट में कितने पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बॉटनी में तैंतीस पद हैं, केमिस्ट्री में चालीस पद हैं, मैथ्स में चौंतीस पद हैं, फिजिक्स में पैंतीस पद हैं, जियोलॉजी में तीस पद हैं, ए बी एस टी में बयासी पद हैं, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में एक सौ सत्ताईस सर्वाधिक पद है बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, ई ए एफ एम में छप्पन पद है और टेक्सटाइल में है एक पद है, जियोलॉजी में आठ पद है, लॉ में आठ पद है, ड्राइंग में दस पद है, इकोनॉमिक्स में सैंतालीस पद है और इंग्लिश में पचपन पद है, ज्योग्राफी में अड़तालीस पद है, हिंदी में छाछठ पद है, हिस्ट्री में पचास पद है, सोशियोलॉजी में बयालीस पद है, म्यूजिक में तीन पद है, फिलॉसफी में दो पद है, पॉलिटिकल साइंस में सत्तावन पद है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में छः पद है, संस्कृत में उनतालीस पद है, उर्दू में पाँच पद है, होम साइंस में पाँच पद है, होम साइंस एजुकेशन में आठ पद हैं, होम साइंस होम मैनेजमेंट में सात पद हैं, होम साइंस चाइल्ड डेवलपमेंट में पाँच पद हैं और होम साइंस क्लोथिंग टेक्सटाइल में छः पद हैं और एग्रीकल्चर में वो एक पद है, पंजाबी में दो पद हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुल नौ सौ अठारह पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और इसमें सभी विषयों में पर्याप्त पद है एवं सभी वर्गों के लिए इसमें जो है पदों की संख्या आरक्षित की गई है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें दस परसेंट आरक्षण का भी प्रावधान है। सामान्य वर्ग के गरीब पिछड़े लोगों के लिए इसमें दस परसेंट का आरक्षण दिया गया है। और अगला यहाँ पर महत्वपूर्ण बिंदु है, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि विज्ञापन की अधिसूचना सत्रह एक दो हज़ार तेरह के अनुसार किसी वर्ग विशेष में सीधी भर्ती के लिए अनुसूचित जातियों या यथास्थित अनुसूचित जनजातियों भर्ती वर्षों की समाप्ति के जनजातियों के पात्र तथा उपयुक्त अभ्यर्थी उपलब्ध न होने की दशा में उनके लिए इस प्रकार आरक्षित रिक्तियों की पश्चातवर्ती तीन भर्ती वर्षों के लिए अग्रनीत किया जाएगा। तीन भर्ती वर्षों की समाप्ति के पश्चात ऐसी अग्रनीति की रिक्तियां सामान्य प्रक्रिया के अनुसार भरी जाएंगी, परंतु यदि किसी भर्ती में किसी वर्ष में भर्ती नहीं आती है तो ऐसे भर्ती वर्ष को इस उपनियम के प्रयोजन के लिए संगणित नहीं किया जाएगा, परंतु यह और इस उपनियम के अधीन सामान्य प्रक्रिया के अनुसार रिक्तियों को भरा जाना आधारित रोस्टर के अनुसार पदों के आरक्षण को प्रभावित नहीं करेगा। तो दोस्तों यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यही है कि अनुसूचित जनजातियों एवं अनुसूचित जातियों व पिछड़ा वर्ग से संबंधित जो भी भर्ती निकाली गई है, यदि इस वर्ग में योग्य अभ्यर्थी नहीं हुए हैं तो तीन वर्ष के लिए इस भर्ती को अग्रनीत कर दिया जाएगा। और यदि मान लीजिए किसी वर्ष बीच में विज्ञापन नहीं जारी होता है तो इस नियम में परिवर्तन किया जा सकता है। अगला महत्वपूर्ण पॉइंट है, राजस्थान राज्य के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर कमजोर ईडब्ल्यूएस के लिए आरक्षण पदों हेतु पात्र एवं उपयुक्त अभ्यर्थी नहीं मिलते हैं तो नियमानुसार सामान्य प्रक्रिया से भरा जाएगा। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, जो पिछड़ा वर्ग और अति पिछड़ा वर्ग के योग्य अभ्यर्थी न मिलने पर उसको अग्रनीत नहीं किया जाएगा, बल्कि सामान्य चयन से उसको भर लिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर दो महत्वपूर्ण पॉइंट थे, इनको आपने देखा है। इसके बाद क्या है कि यहाँ पर क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। क्वालिफिकेशन में आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में 55% मार्क्स होना बहुत ही ज़रूरी है। और इसके साथ साथ आप जो है यूजीसी नेट जेआरएफ हो या फिर राजस्थान स्लेट या सेट हो तो भी फॉर्म अप्लाई कर सकेंगे। या फिर आप जो है जो अभ्यर्थी नेट सेट पास नहीं है किंतु उन्होंने पीएचडी की डिग्री ले रखी है, उन लोगों को भर्ती में शामिल किया जाएगा। इसी तरह से दोस्तों एमफिल वालों को भी भर्ती में शामिल किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आयु की छूट की यदि बात की जाए तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं निःशक्त वर्ग के अभ्यर्थियों को पात्रता शैक्षिक योग्यता में पांच अंकों की छूट दी जाएगी, पाँच प्रतिशत अंकों की छूट दी जाएगी। और दिनांक उन्नीस नौ उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व स्नातकोत्तर स्तर की डिग्री प्राप्त अभ्यर्थियों को पीएचडी उपाधि धारण करने पर स्नातकोत्तर में पाँच प्रतिशत की छूट देकर पचपन से पचास प्रतिशत कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये इसकी योग्यताएं हैं कि कौन-कौन इसमें फॉर्म भर सकता है। इसके बाद अगली महत्वपूर्ण बात है कि इसकी चयन प्रक्रिया कैसी होगी। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि चयन प्रक्रिया उक्त पद लिखित प्रतियोगी परीक्षा एवं साक्षात्कार के माध्यम से भरे जाएंगे। परीक्षा का स्थान व माह, परीक्षा स्थान व तिथि के संबंध में यथा समय सूचित कर दिया जाएगा। परीक्षा योजना और पाठ्यक्रम की यदि बात की जाए तो परीक्षा वस्तुनिष्ठ मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप की होगी, सभी प्रश्न ऑब्जेक्टिव होंगे। परीक्षा का विस्तृत पाठ्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर शीघ्र ही जारी कर दिया जाएगा। और आवेदन की तिथि यहाँ पर आप देख लीजिए अच्छे प्रकार से, दिनांक नौ ग्यारह दो हज़ार बीस से आठ बारह दो हज़ार बीस रात्रि बारह बजे तक है। तो दोस्तों आप सभी से आग्रह है कि आप लास्ट के लिए बचा करके ना रखिएगा और समय रहते ही आवेदन कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में साइट बहुत बिजी हो जाती है, फिर आवेदन नहीं हो पाते हैं, तो ऐसी स्थिति उत्पन्न ना हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगली महत्वपूर्ण न्यूज़ है कि अभ्यर्थियों को उक्त परीक्षा शुल्क जमा करने की सुविधाओं में किसी प्रकार का शुल्क, शुल्क रिफंड नहीं किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो इसमें जो है शुल्क का रिफंड नहीं किया जाएगा। अभ्यर्थी परीक्षा शुल्क का भुगतान आवेदन की अंतिम तिथि से पूर्व सुनिश्चित करें ताकि किसी प्रकार की भुगतान संबंधी ट्रांजैक्शन का लंबित सत्यापन समय रहते हो जाए। आवेदक को ऑनलाइन करने के पश्चात आवेदन पत्र क्रमांक आवश्यक रूप से प्राप्त होगा और यदि आवेदन पत्र क्रमांक अंकित या प्राप्त नहीं हुआ है तो इसका अर्थ है उसका आवेदन पत्र जमा नहीं हुआ है। आवेदन के प्रीव्यू को आवेदन सबमिट नहीं माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यदि कोई अभ्यर्थी अपने ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन करना चाहता है तो आवेदक तो आवेदन की अवधि के दौरान आवेदन पत्र की अंतिम दिनांक के पश्चात 10 दिन के भीतर निर्धारित शुल्क तीन सौ रुपये दे करके और त्रुटियों का सुधार कर सकता है अपने आवेदन में, मतलब तीन सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। इसके बाद यहाँ पर परीक्षा शुल्क दी गई है कि किस वर्ग के अभ्यर्थियों को कितनी शुल्क जमा करना होगा। सामान्य वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, राजस्थान के क्रीमलेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक हेतु तीन सौ पचास रुपए का। जी हाँ दोस्तों, एक क्वेश्चन और है यहाँ पर, जो अदर स्टेट के होंगे, राजस्थान के बाहर से जो लोग आएंगे वो सामान्य वर्ग के अंतर ही चयनित होंगे, तो उनको भी तीन सौ पचास रुपये देना होगा। राजस्थान के नॉन क्रीमलेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग के आवेदक हेतु दो सौ पचास रुपये देना होगा। समस्त निःशक्त जन राजस्थान की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति जिनकी पारिवारिक आय दो दशमलव पचास लाख से कम है के आवेदकों को एक सौ पचास रुपये का शुल्क जमा करना होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये राजस्थान के स्पेशल लोगों के लिए है कि उनको जो है समस्त निःशक्त जन राजस्थान के अनुसूचित जाति, जनजाति जिनकी पारिवारिक आय दो ढाई लाख से कम है उनको एक सौ पचास रुपये ही जमा करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि रिटन एग्जामिनेशन की जो एग्जामिनेशन की जो प्रक्रिया है तो वो कैसी है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं रिटन एग्जामिनेशन एंड इंटरव्यू। और जो रिटन एग्जामिनेशन है वो कैसा होगा, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें रिटन एग्जामिनेशन ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, जिसमें तीन पेपर होंगे। जो पहला पेपर होगा subject concern with the post, इसमें 75 क्वेश्चन होंगे और जो 75 मार्क्स के होंगे। इसी तरह से subject concern with the post, इसमें भी 75 क्वेश्चन होंगे जो 75 मार्क्स के होंगे। और जनरल स्टडीज ऑफ राजस्थान, इसमें 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो राजस्थान के होंगे। इस प्रकार से दोस्तों संपूर्ण प्रश्न पत्र 200 प्रश्नों का होगा, साथ ही साथ वो दो दो सौ मार्क्स का भी होगा। तो इस तरह से राजस्थान में चयन की प्रक्रिया की जाएगी और इसके बाद इसके बाद इंटरव्यू की प्रक्रिया होगी। अब सिलेबस क्या है, तो सिलेबस के बारे में राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा बाद में जो है इसको अपलोड कर दिया जाएगा, वेबसाइट पर आपको इसका सिलेबस मिल जाएगा। फिर क्या है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो ईमेल आईडी दूसरी डाल देते हैं, मोबाइल नंबर डाल देते हैं और फिर कुछ दिनों बाद उनका मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी बंद हो जाता है। तो ऐसे अभ्यर्थियों को मैं बताना चाहूँगा कि अभ्यर्थी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में वही मोबाइल नंबर व ईमेल आईडी अंकित करें जिस पर वह परीक्षा, साक्षात्कार इत्यादि संबंधी भावी सूचना एसएमएस व ईमेल आईडी के माध्यम से चाहता है। ऑनलाइन आवेदन में अंकित मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी बदलने, बंद होने, नेटवर्क की समस्या होने पर सूचनाएं प्राप्त न होने पर स्वयं अभ्यर्थी की ही जिम्मेदारी होगी। तो यहाँ पर आप ध्यान दे लीजिए, यदि आपकी ईमेल आईडी चेंज हो जाती है, मोबाइल नंबर चेंज हो जाता है, ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है और साक्षात्कार वगैरह की सूचना आयोग द्वारा आपको दी जाती है, आपकी ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर बंद है, तो इसमें आयोग की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, आप कोर्ट नहीं जा सकेंगे, ये सिर्फ और सिर्फ अभ्यर्थी की जिम्मेदारी होगी। तो आप यहाँ पर अच्छी प्रकार से ध्यान रखिएगा, वही ईमेल आईडी और नंबर दीजिए जो आपका परमानेंट हो और उसी कभी बंद मत करिएगा, रिचार्ज करते रहिएगा। इसके बाद दोस्तों अगली महत्वपूर्ण बात है, यदि आवेदक द्वारा अपनी श्रेणी से भिन्न श्रेणी में आवेदन किया जाता है तो इसे अधिकारों का परित्याग मानते हुए आवेदन पत्र में संशोधन की उपर्युक्त निर्धारित अवधि के पश्चात उसकी श्रेणी में सुधार की सुविधा नहीं दी जाएगी। गलत श्रेणी में आवेदन करने पर आवेदक का आवेदन पत्र आयोग द्वारा किसी भी स्तर पर रद्द किया जा सकता है, जिसकी समस्त जिम्मेदारी अभिभावक आवेदक की होगी। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर, विभागीय कर्मचारी जो भी हो सब अपने वर्ग से संबंधित ही फॉर्म अप्लाई करेंगे, क्योंकि बाद में आपको इसको चेंज करने का अवसर नहीं दिया जाएगा। फिर दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थियों को नियमानुसार सक्षम प्राधिकारी द्वारा निर्धारित प्रारूप में जारी इनकम टैक्स का सर्टिफिकेट आपको प्रस्तुत करना होगा। इसके बाद महत्वपूर्ण बात है, तो दोस्तों, ये राजस्थान लोक सेवा आयोग के जो असिस्टेंट प्रोफेसर का फॉर्म है, इसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु थे उन महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हमने आपका ध्यान आकर्षण कराने का प्रयास किया है। हमें उम्मीद है कि ये सारे बिंदु आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ गए होंगे और आप बहुत ही अच्छी प्रकार से त्रुटि रहित फॉर्म भरेंगे ताकि आपके आवेदन में और आपके चयन में किसी प्रकार की कोई बाधा न उत्पन्न हो। तो हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस वीडियो के साथ साथ दोस्तों एक और बहुत महत्वपूर्ण बात है कि यदि आप भूगोल विषय से असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं, भूगोल विषय से चाहे राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, यूपी हो, बिहार हो, कहीं से भूगोल विषय की तैयारी कर रहे हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के पद के लिए या फिर पीजीटी के लिए, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हमारे चैनल के माध्यम से असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कराई जाएगी। अभी आप जान रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में भी भूगोल के 150 पद के आसपास पद आएंगे और संपूर्ण भर्ती तो उनतालीस सौ पदों के लिए होगी उत्तर प्रदेश में। तो आप सभी के लिए एक अग्रिम सूचना है, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा, सभी लोग फॉर्म भरिएगा। और तो दोस्तों आज का वीडियो बस इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सा धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।